हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई चैनल मैं हूँ प्रिती शर्मा और प्रिती सुपर स्टैयल में आप सभी लोग एक पर फिर से स्वागत है तो आज मैं आप लेकर आई हूँ कि अगर आप भी अपनी चेहरे को चमकाना चाहते हैं अपनी तुछा को निखारना चाहते हैं और अपनी ग्लोइंग स्किन पाना चाहते हैं तो उसके आपको डेली ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि आपकी जो स्कीन है वो हमेशा ग्लो करती रहे और आपकी चेहरे की चमक बनी रहे तो यहां पर मैं आज आपके लिए कुछ एक ऐसा ही फिर से एक डियाइवाई लेके हलंकि जान चाहिए जाती हूं झाल है जरुक्ति करते हैं तो च्तिश को आप कुछ दूर करते हैं और अगर दो बनी चैनल पर देख करने about इसे विडियो चैनल पर आपने नीज़ते हैं जुक्रकर क्या हूंक लिए नहीए आपने जीतों देखते हैं छाए 17 ज़र्की करने फुल बहुत जरूर करें अर यह फ्यद्या का रदा चवर को पूछेंग ऑपने भीडियो को रिदेशन की बंट गवे μεने ओंटे-बान। प्रेंज प्रण組 होता एकदम निखल जाता है और बहुत ही शाइन करता है तो ऐसा ही चहरा ऐसी ही इस ग्लोइंग स्किन आपको मिलने वादी है अगर आप लोग इस डियाइवाई को अच्छे से करेंगे और डेली करेंगी तो चली आज के वीडियो को शुरू करते हैं तो यहां पर सबसे पहल अगराए भी लॉक्टाउन चलता है तो बहार जाना तो बिलकुर भी अलाओ नहीं है तो यहां पर यह ति मिर पास गुलाब जल है और यह होग कि आप सबके पास गुलाब जल जरूर होगा क्यों बिल जाता है और यह बहुत ही अच्छा टोनर का काम भी करता है तो यह लेतिए नहीं कुलाब कि रहा है तो यह अच्छा में उल को धुकल हुत है तो क्यों है दो जोड़त है दिखने के सब्सक्राइब नहीं को बिल जाती है तो यह थी तो अटे है लेकि यह चाहलने के लिए आपको इनको बांट नहीं हो जादी है तो आप लें बाहर से कुछ पर आपको गुलाब जुल की जड़त है और सेकंड आपको जड़त है विटामिक E-Orl कैप्सुल तो इन दोनों का अपको मिक्स करना है तो चलिए देखें कि एंको कैसी मिक्स करना है और यह तो आपको पता है कि गुलाब जुल कितना अच्छा होता है कितना चेक टोनर का काम करता है हमारे स्किन को हैड्रिज करता है तो और यह तो इन दोनों को मिक्स करेंगे और देखेंगे कि आपको इसको किस तरीके से बनाना है और कैसे एपलाई करना है तो फेंस इसपून लेक्न अपने दोने तो तो पेंसा थांस ज of लोलra नहीं लिए मैं आपको इसंदे पें निकाल लिया है और इसके बाद आपको मिक्स करना है ने तुप्सल Кाप्सूल और इसको इसका जो ऑईल एब हो मैं इसमें एड़ कर लूगी इसको अच्छे से मिंस कर लें इसको देखिए मैं अपने हाथों पे लगा लिया है और अब इससे आपको अपनी फेस पे मसाज करनी है तू तू त्री मिनर्स के लिए अटाश प्जाज लिए अच्छे अच्छे से लिए इससे आपके इसकी अच्छे आपके श्कीन हें और इसको अच्छे से करनी है आपको अपनी फेस को पहले अच्छे से क्लीन कर लेना है उसके बाद ही आपको इसे मसाज करना है आप चाहें से कभी भी कर सकते हैं मौर्निंग आफ्टर्नियून या नाइट उट नाइट में अगर आप करते हैं तो यह बहुत ज़ाज एफेक्टिवर्स को करने के बाद उसके को पार्णिवर्स करते हैं गलोई बनाती है नेक्स नहीं के लिए तो हमें इसी तरीके से इसको यूज करना है और अपनी बाद आप अपनी इसके को आप लिए बहुत बहुत ही बहुत ही चंकेगी और हर कोई आप से पूछे कर आप पीज़ू अपने स्किन पहँए ह आप लोगों मेरे डिया बहुत पसंद आया होगा अपने कमेंट करके जब बताएं कि आप लोगों मेरे वीडियो कैसी लगी तो फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक की लिए बाहरे टेक्टिया